नौसकार किसान भाईयो आज मैं जिन किसान साथी के यहां पर आया हूं उनके पास मैं दो ट्रेक्टर हैं और दोनों ही ट्रेक्टर डिफरेंट कंपनी के हैं भाइयो इन नौन ट्रेक्टरों के बारे में किसान साथी से जानकारी लेंगे आपको एक बार पहले मैं ट्रेक्टर दिखा दूँ भाइयो ये वाला ट्रेक्टर इंडो फर्म 3048 डियाई 50 एच्च की 4x4 ट्रेक्टर है कॉंस्टेंट मैस्क एर बॉक्स के साथ ड्यूल क्लच भाइयो इस ट्रेक्टर के बारे में जानकारी लेंगे और भाइयो एक ट्रेक्टर और है इसे भी दिखा दूँ भाइयो ये है इनके पास प्रीत 45 उड़ंचास भाइयो दोनों ट्रेक्टरों के बारे में जानकारी लेंगे पूछेंगे किसान साथी से कब कब खरी देते कैसा काम कर रहे हैं अब क्या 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 इंप्लीमेंट इन ट्रेक्टरों पे चलाते हैं तो भाईयो मिलवाता हूँ किसान साथी से, ट्रेक्टर काफी शानदार है भाईयो इनके, भाईयो हमारे साथ ने किसान साथी, नमस्कार भीया, नमस्कार, भीया थोड़ा सा अपने इंट्रोडेक्शन कराएं, मेरा नाम अनिल कुमार, जी, जाओं जरियालंपुर, डिस्टि यह सेकंड हैं यह नए खरी देते हैं, यह कौन सा मॉडल होगा जोगी देख पा रहे हैं, यह इंडो फार्म 2017 मॉडल है, 2017 मॉडल आच्छा, तो यह क्या कुछ कीमत में पड़ा था जब आपने खरीदा था, तीन लाग साथ हजार रुपे का, यह 4x4 है, तो कैसा काम करता है मं बढ़िया है, बढ़िया करे औह दॉड़ा, जिञा जूड़ा, सिपने खोके हैंगी हृप जवी था हैं इसे अधे देख वारे, आगे-ाइज यह अच्छा अच्छा हर समय 4x4 लगा के चलाया उन्होंने इस वज़े से अगले प्रेर जादा चलेगा अच्छा जैसे 4y4 है यह तो बढ़िया जो लगाव है बिल्गु बहुत बढ़िया जो लगावा पिछले वी जो सिर्फ काट करें मैं तो पिछले की को जरूरत ना फिर अ तो जैसे रूटर रूटर पे चलाए करो यह त्रैक्टर भी आपके पास यह तू बाइटू में है और यह 4x4 में तो कुछ 4x4 का अंतर दिखा एवरेज वगेरा में अच्छा नहीं है जात्तर किसानवाई यह बताते हैं कि 4x4 ट्रैक्टर जो कम सिलिप काट के चलते हैं फ इस वज़े से जो है हम तो जिताइन जो सिंगली के चलाते हैं अच्छा सिंगली चलाते हो बागी जो है लोड़ बागे जो है ट्रोली बगरा है इस पर जो है 4x4 चलाए अभी आलोगोनी मेशीन चलाई है ओटमाटिक पैड़ वाली उस पर 4x4 चलाए तो एवरेज बढ़ी बढ़ी आया रहा है बढ़ी आया है तो इसमें सिर्फ निकाफ पाता फिर अच्छा यह तो जो इस पेसल मसीन की वज़े से लिया था अच्छा पूर वाइपोर अब जो कंप्यूटर मांजे के लिए कर लिए हैं शत्रिया भाहियो टायर साइज की बात करूं तो इसमें चो होते हैं आपने दोनों ट्रेक्टर ही अलग-अलग कंपनी के लिए हैं तो यह क्या ऐसा कुछ का सोजे रहे हैं अपने अपनी पसंद होती है हां मेरे पर पहले चावा लिस्कत पर पावर ट्रेक्ट था अच्छ वालों का है उसका भी लोड़ जब ज़सता सौराज का तो अच्छ नहीं हो ट्रेक्टर चा अब फिर दावें घुटा नहां से जिए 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 अभी चावाली साफ्तो सचा वालिस वह वी दप्ता चलता अच्छ यह ट्रेक्टर होरे से और बताईये इसके बारे में बह इनके पास यह प्रीत पेंतालिस उड़ंचा ट्र भी है इस का लोड तो हही निए 50 HP की भी प्रेलेस के सामने है अच्छा जी बाइयो यह 45 HP ट्रेक्टर बता रहे हैं कि इसका कोई तोड़ निया चैसे कटर भी केवल नौश्पीड पर चलता है अच्छा जी अच्छा जैसे आपके पास इंडो फर्म भी खड़ा है फोर वाई-फोर यह भी है तो दोनों में इंडो फार्म से सूपर है बैस मुझे जो लगा लोड लोड खींचने के मामले में या ताकत लगाने के मामले में ज्या दुट्र लगा इसका है बहुं बता रहे हैं यह कितने का पड़ा जी यह मैं ने लिया था एक लाग नुगदा जा लोगे तो यह दो सस्ता ही पड़ गया जी भाई-व ट्रैक्टर काफी सांदार है कौन सा मॉडिल हो गए है मैं नहीं है भाई-ग-चोदा मॉड़ बता रह अच्छा तो कभी आग इसा उठने की शिकायत किया हूँ बढ़िया है कि लिफ्ट पर जब कोई चीज भागी चलती है जैसे आलू बूनी मशीन है फूल लिफ्ट मशीन हो तो इसको उठ जाता उठ जाता उठ जैसे अभी आलू बूनी मशीन चलाई थी इस पर लख लिया था इस पर पैड़ वाली मशीन चलाई थी शुरूबाकर तो इस वज़े से वह लगा लिया अच्छा बागी थोड़ा सा आग ऐसे बेट तो हई कम लेकिन बढ़िया मेरे मेरे में वैसे अगर आप छोटी जीगह में कर जाता थोड़ी सी जीगह में जी अगर आस सला देना चाह मेरे मामा प्यक्तारीस लगा लो चाह सासतो चाह साफ फेल मैसी लगा लो चाह वो लगा तो जितना मैसी के जीए इस फैप अब्रहाए बढ़िया बता रहे हैं और स्वदेशी कंपनी हैं पंजाव की प्रीट हमारे तो बहुत गराख आरे है जो तीस लग रहे हैं लेकिन ब बढ़ा ट्रेक्टर लखी है पीटीओ पावर कैसी यह इसकी बहुत जब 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 जस्त केवल के बीट के स्पीड पर चलता कटर के अच्छा कितना लोट लगा लो चार पांदे लगा लो अभी कटर चलाया था पिछली सीजन में नो की चला था पावर ट्रेक चला था 14 पर अ को सबस्कारी कि भी तो तो तेरे के भी आते होंगे इसमें चौदे के भी हैं 16 के हैं अच्छा दपता तुनाएं टायरों कर अभी को यह ने हमारा तो बिल्कु खतन है ठीक्टर फिर भी जो है हाँ जबढ़ जस्त है जबढ़ जस्त है जब जस्त है जब इस अज़े कोई क्रा पर मेंस भी दिखाएंगे क्योंकि अभी तो काम दंदे सभी बंद है किसान साथियों के जिस वज़ा से ट्रेक्टर घर पर ही खड़े हैं ये इंडो फर्म है इनका डावल कल अच्छा वजन वजन सहीद कम तो ना इन ट्रेक्टर में और ट्रेक्टरों के पेक्षा ना इसके अच्छा इसमें कम है इसमें ज्यादा कुंटल का डिफेंस आता है कि दोनों फिर ने दोनों ही तीन सेंदृ ट्रेक्टर है एक बार इस ट्रैक्टर की आवाज सुनवा को दिखाओ भाईयो एक बार आवाज भी सुनवा को दिखाओ उन्गा इसकी है और काफी उंचा ट्रै अधियों काफी जजब आवाज है बन्री हुई है और शाल्दा बजने कर दो अच्छा मेंटिनेंस तो कोई खास नहां था क्योंकि जात्तर किसान भाई लेना पसंद नहीं करते ये ट्रेक्टर और मैंने अपने शित्र में कम भी देखे हैं अच्छा जैसे इसकी केटागरी में स्वराज 744 XT है जैसे आपका यह ट्रेक्टर है तो उससे पूरी टक कर ले उससे 21 होगा 21 होगा कम नहीं है कहीं बाईयों बता रहे हैं उससे कहीं भी कम नहीं है 21 ही है काफी बढ़िया जोर लगाता है और खेती किसानिक कारिया में बहुत ही बढ़िया ट्रेक्टर है काफी शांदार जैसे कायि तो है इस ये बढ़िय जा वर जाय है 22 तो भी न उठाए औरल इप सेंसिंग कैसी जैसे जुटाई बगर आ कारिया करते हैं और दार्श्ति की साइथ आउ नहीं का er casually बता रहे हैं मैंसी की तरह ही सेंश्ञ Пटक आप टेर तो साथ के होंगे जी एक चेह कशी ना किसे ने उनको जानकारी न दी तो यह कहां से खरीदा अलीगर से खरीदा अलीगर नंबर फी क्या से काफी बढ़िया वाई यह एक बार इदर से भी दिखाऊंगा ट्रै आप काफी शांदार भारी भी है जी काफी तो है ना काफी भारी इंगन है और किसान साथी बता रहे हैं कि कोई मेंटिनेंस भी खास नहीं है और माईलेज भी काफी बढ़िया देता है सिंगल पीस बॉनट के साथ है भाईयो काफी बढ़िया लुक भी काफी जवर जस्त है इंडो फार्म बाईयो देख लो काफी बड़ा इंजन है और काफी दमदार ट्रेक्टर है बैटरी भी आगे दिये जिससे के चोरी और ये खत्रा भी ना हो और आगे वेट भी बढ़ गया ना जी बहुत बढ़िया तो भाईयो आज हमारे साथ जुड़े हुएते किसान साथ ही जिन्होंने काफी शानदार जानकारी दी अपने दोनों ट्रेक्टरों के बारे में तो भाईयो वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करना शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलना धन्यवाद